हापुड़ पुलिस की एक सराहनीय पहल हापुड़ जनपद के अंदर देखने को मिली, जहां पर थाना अध्यक्ष थाना प्रभारियों की जगह स्कूली छात्राओं को दो दो घंटे के लिए थाना अध्यक्ष बनाया गया और कोतवाल की जगह पर स्कूली छात्राएं उनकी कुर्सी पर बैठी दिखी।
आपको बता दें कि शुक्रवार को अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस के मौके पर थाना हापुड़ देहात का नजारा बदला हुआ मिला। थानेदार की कुर्सी पर एसएचओ की जगह दसवीं की एक छात्रा बैठी मिली, जिसने थाने में आई शिकायतों की तत्काल सुनवाई करते हुए उनका निस्तारण भी किया। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाल दिवस के मौके पर छात्राओं को पुलिस के काम से अवगत कराने के उद्देश्य से थाना देहात पुलिस द्वारा एक अनूठी पहल की गई, जिसके तहत थाने के एसएचओ सुमन कुमार सिंह ने कमला अग्रवाल गर्ल्स इंटर कॉलेज में पंद्रह वर्षीय दसवीं की छात्रा गरिमा यादव को दो घंटे के लिए थाने का चार्ज संभालने का ऑफर दिया तो वह हैरान रह गई। आनन फानन में गरिमा यादव उर्फ गुनगुन को थानेदार की कुर्सी पर बैठा दिया गया, जिसके बाद वह एक कुशल थानेदार की तरह थाने में आए फरियादियों की शिकायत सुनने लगी। ग्रीन वैली प्रभा विहार निवासी पंद्रह साल की गुनगुन को थानेदार का काम संभालते देख पुलिसकर्मी भी हैरान रह गए। तो वही हापुड़ पुलिस की इस पहल के लिए चारों ओर सराहना हो रही है।
मेरा नाम गुनगुन यादव है। मैं यहाँ एस ओ बनी हूँ दो घंटे के चार्ज पर देहात थाने में और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं एस ओ बनी हूँ। मेरी यही आशा है कि मेरे पास जो भी फरियादी आए अपनी समस्या लेकर मैं उसे निराश ना करूँ और उसकी समस्या का समाधान करूँ। मैं धन्यवाद करना चाहूँगी हापुड़ कप्तान संजीव सुमन सर का, जिन्होंने हम छात्राओं को दो दो घंटे के लिए एस ओ बनाया।
हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।